आशा करता हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है prabhat tiwari, बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों prabhat tiwari study iq पर। दोस्तों मुझे एक गाना बहुत याद आता है, न फनकार तुझसा तेरे बाद आया, मोहम्मद रफ़ी तू बहुत याद आया। जी हाँ दोस्तों, बहुत ही अच्छा गाना बैठता है दोस्तों ये, किसके ऊपर? चाइना के ऊपर। तो दोस्तों चाइना ने जब भी कोई भी दुनिया में हलचल नहीं होती है या फिर कह सकते हैं दुनिया में एक जो है पॉजिटिव माहौल होता है, तो चाइना ऐसा कोई ना कोई कार्य करता है दोस्तों, ऐसा कोई ना कोई वर्क कर देता है जिससे दुनिया में दोस्तों हलचल मच जाती है। तो आज क्या किया है दोस्तों चाइना ने, बहुत ही मेजर लेवल पर दोस्तों इसने अपने कंट्री में चेंजेस किए हैं। जानेंगे दोस्तों उसकी पॉलिसी क्या है। उससे पहले यार छोटी सी रिक्वेस्ट है यार, चैनल को करना सब्सक्राइब, जो आधे से अधिक लोग चैनल को करते नहीं हो यार, कर देना यार, चैनल से क्या दुश्मनी है आपको। और बेल आइकन को भी दबा देना यार, इतना नेक काम तो कर ही सकते हो। कितना समय लगेगा, 2 सेकंड का लगेगा समय, बेल आइकन को भी दबाना। और दोस्तों आप मुझे इंस्टा पर फॉलो करिए, prabhat tiwari study iq के नाम से मेरी इंस्टा आईडी है, वहाँ पर जाइए दोस्तों। फॉलोअर्स की संख्या कम है बट आप लोगों का सपोर्ट रहा यार तो हम जल्दी आगे बढ़ जाएंगे। तो थोड़ा सा कोऑपरेट करिएगा, थोड़ा सा मेरा भी दोस्तों मोरल बढ़ाइए। मैं मानता हूँ कि न्यू हूँ, अभी मान लीजिए कोई भी कंटेंट दे रहा हूँ उसमें थोड़ा सा दोस्तों चूक हो जा रही है, लेकिन हाँ यार कंटेंट तभी मिलेगा जब किसी का आप लोग सपोर्ट करोगे, थोड़ा सा मोरल को बढ़ाएंगे, बढ़ाओगे। तो दोस्तों क्या है ये कंट्रोवर्सी, चाइना ने क्या कर दिया है जो, अ, अंतर्राष्ट्रीय लेवल पर हलचल सी मच गई है, तो जानेंगे दोस्तों। और चाइना ने इसको किया क्यों, इसके बारे में ही जानेंगे। तो चलिए हम दोस्तों सबसे पहले पॉलिसी को जानते हैं। दोस्तों मैं आपको बताना चाहता हूं कि चाइना ने आज ही एक मेजर लेवल पर दोस्तों एक अनाउंसमेंट किया है कि चाइना में अभी तक क्या होता था, अभी तक की क्या पॉलिसी थी, एक आदमी पर दोस्तों आप 2 बच्चे ही पैदा कर सकते थे। बहुत ही अच्छी पॉलिसी थी, पॉपुलेशन पूरी तरीके से कंट्रोल में आ रही थी। ऐसा लग रहा था कि 2032 तक भारत चाइना को पीछे छोड़ देगा। अब भैया चाइना पीछे कहाँ रहने वाला है, उसको पता है कि अगर भारत को दबाना है तो पॉपुलेशन को बढ़ाना है। जी हाँ, चाइना की ये पॉलिसी है कि अगर भारत को दबाना है तो पॉपुलेशन को बढ़ाना है। जी हाँ, उन्नीस सौ उन्नीस, हाँ, इसको 1979 में क्या हुआ था दोस्तों, 1979 की बात करते हैं तो 1979 में चाइना ने एक नई पॉलिसी लागू की थी, एक आदमी एक बच्चा, यानी एक आदमी एक ही बच्चा पैदा कर सकता है। अगर दूसरा बच्चा पैदा किया तो उसको सरकारी नाम से उसका नाम कट जाता था उस बच्चे का, यानी जैसे उनको राशन मिलता है या फिर कोई भी सरकारी लाभ उनको नहीं मिलता। तो चाइना ने इस, इस ऐसा कि क्यों किया मैं आपको बताता हूँ। उस समय क्या था दोस्तों, चाइना में भूखमरी चरम पर थी, पॉपुलेशन इतनी ज़्यादा तेज़ी से बढ़ रही थी, इतनी ज़्यादा तेज़ी से बढ़ रही थी कि चाइना दोस्तों पागल सा हो गया था। तो उन्होंने एक यहाँ पर अनाउंसमेंट कर दी और एक बिल पास कर दिया कि भैया अब चाइना में एक आदमी एक ही बच्चे पैदा कर सकता है।
समय धीरे धीरे बीतता गया। अब क्या हुआ, 2016 आया दोस्तों। जी हाँ दोस्तों, कहते हैं ना गिरगिट को देखकर गिरगिट रंग जरूर बदलता है। तो चाइना ने क्या किया, देखा भैया भारत तो बहुत तेज़ी से पॉपुलेशन बढ़ा रहा है, पॉपुलेशन कंट्रोल कर ही नहीं रहा है, और ऐसा ही रहा तो 2032 तक हमको जो है भारत पीछे छोड़ जाएगा और हम पर चढ़ाई भी कर सकता है। तो चाइना ने कहा चलो मैं भी एक काम करता हूँ। उसने क्या किया, एक आदमी दो चाइल्ड की पॉलिसी लागू कर दी। यानी एक आदमी अब क्या कर सकता है, 2 बच्चे पैदा कर सकता है। अब भैया चाइना सोचा कि अब तो हमारा काम बन जाएगा, अब भारत पीछे नहीं छोड़ जाएगा। लेकिन हुआ क्या दोस्तों, मैं सलाम करता हूं चाइनीज़ पीपल को। जी हाँ दोस्तों, चाइना की जनता को मैं सलाम करता हूं। अब दोस्तों मैं आपको एक डेटा बताना चाहता हूं, उससे पहले दोस्तों मैं डेटा को जान लीजिए कि दोस्तों जब चाइना में, क्या मैं आपको ये डेटा जरूर देखिए, थोड़ा सा इस डेटा को समझने की कोशिश करिए जिससे आपकी आंखें खुल जाएंगी। जितने भी भारतवासी हैं मैं उनको भी ये डेटा बताना चाहता हूँ। दोस्तों 2016 में क्या था, 2016 की बात है दोस्तों, जब ये पॉलिसी थी कि एक आदमी दो बच्चे, 2016 की पॉलिसी बताता हूँ, जब ये थी कि एक आदमी केवल एक ही बच्चे पैदा कर सकता है, तब दोस्तों क्या था, 2016 में एक साल के अंदर एक करोड़ अस्सी लाख बच्चों ने जन्म लिया। क्या किया दोस्तों, एक करोड़ अस्सी लाख बच्चों ने जन्म दिया। उसके बाद 2016 में क्या हुआ दोस्तों, चाइना की सरकार ने कहा नहीं भैया, ऐसे तो हमारी पॉपुलेशन एकदम से सिकुड़ सी जाएगी और चाइना बुढ़ा हो जाएगा। उसने कहा भैया नहीं, अभी यहाँ पर क्या करना होगा, एक आदमी दो चाइल्ड की पॉलिसी 2016 से लागू कर दी। लेकिन दोस्तों मैं आपको बताता हूं, उन 4 सालों में कोई भी इंप्रूवमेंट नहीं हुआ। वहां की जागरूक जनता को मैं सलाम करता हूं। 2020 का डेटा देखिए दोस्तों, 2020 में क्या हुआ, 2020 में एक साल में एक करोड़ बीस लाख बच्चों ने ही जन्म दिया। तो यहाँ से आप देख रहे हैं 60 लाख का दोस्तों अंतर रहा, जबकि जो पॉपुलेशन थी दोस्तों बढ़नी चाहिए थी, क्योंकि वहां पर क्या हुआ था, चाइना ने कह दिया क्या 2016 के बाद एक आदमी दो बच्चे पैदा कर सकता है, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। क्यों नहीं हुआ दोस्तों? क्योंकि जो चाइना की पीपल्स थी उनको मालूम था कि आज के ज़माने में एक बच्चे का खर्च उठाना बहुत बड़ी बात है। तो इस बात को दोस्तों यहाँ समझिएगा, यहाँ पर भारत में क्या होता है, नहीं भैया 3 बच्चे 4 बच्चे पैदा करते ही रहो यार, बाद में चाहे उन्हें चौराहे पर मीट ही काटना पड़े या ताला चाबी की दुकान ही ना खोलना पड़े। तो ये होता है दोस्तों। अब दोस्तों क्या हुआ, चाइना ने एक बच्चे एक आदमी दो बच्चे की पॉलिसी लागू कर दी। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर देखिए एक बच्चे दो, एक आदमी दो बच्चे की पॉलिसी की, लेकिन तब भी दोस्तों एक साल में 60 लाख बच्चों की गिरावट आ रही थी।
यानी बॉर्न में जो एक, एक साल में बॉर्न की जो परिभाषा थी उसमें 60 लाख बच्चे कम जन्म ले रहे थे। अब चाइना दोस्तों डर गया कि बोला भैया ऐसे ही तो रहा तो हमारी जो मिलिट्री है या फिर दोस्तों जो हमारी ताकत है वो कमज़ोर हो जाएगी, क्योंकि दोस्तों जब इतने कम बच्चे जन्म लेंगे तो चाइना बूढ़ा हो जाएगा। दोस्तों आपको एक बात बताना चाहता हूँ, इंडिया यंग है। क्यों यंग है दोस्तों? भारत में बहुत ज़्यादा लोग जन्म ले रहे हैं। तो सबसे अगर बात करें वर्ल्ड लेवल पर तो इंडिया सबसे यंगिस्तान कंट्री है, तो इस बात को ध्यान रखिएगा। तो चाइना को दोस्तों डर लगने लगा कि 2032 आते आते भारत हम पर चढ़ाई कर देगा। तो चाइना ने दोस्तों आज क्या कर दिया, आज एक नई पॉलिसी लागू कर दी कि भैया एक आदमी 3 बच्चे पैदा कर दो चलेगा, भारत को हराना है तो एक आदमी 3 बच्चे पैदा कर दो। अब दोस्तों आज से ये पॉलिसी लागू हो गई कि एक आदमी 3 बच्चे की। तो यहाँ से दोस्तों आप देख रहे हैं कि चाइना की जो पॉलिसी है इसका बहुत सारे वहाँ के जो पॉपुलेशन है उसका विरोध कर रही है। जी हाँ, विरोध इसलिए कर रही है कि क्योंकि दोस्तों आज के ज़माने में एक आदमी एक बच्चा पालना बहुत ही मुश्किल हो रहा है, 3 बच्चे कैसे पाल सकता है? तो बहुत सारे एक्सपर्ट थे जिन्होंने चाइना को दिया, ये राय दिया कि भैया ये आपकी जो पॉलिसी है ये ठीक नहीं है। बहरहाल ये मतलब ये नहीं है कि आप से ज़बरदस्ती करवाया जाएगा, बस हाँ यहाँ पर बता दिए हैं कि एक आदमी 3 बच्चे पैदा कर सकता है। लेकिन दोस्तों मैं आपको बताना चाहता हूँ इससे कुछ फ़ायदा होने वाला नहीं है, क्योंकि अभी मैंने आपको जो 2016 का डेटा दिखाया है उसमें एक आदमी 2 बच्चे कर दिए हैं, फिर भी पॉपुलेशन दोस्तों उनकी कंट्रोल थी, कम होती गई है, क्योंकि सबको मालूम है कि आज के ज़माने में एक बच्चों को पालना बहुत बड़ी बात है। तो दोस्तों ये था लेक्चर, आशा करता हूँ आपको समझ में आ गया होगा। खुश रहिए, तंदुरुस्त रहिए। Signing off.